Hello friends, myself Nadeem, team chemistry. मैं आपसे डिस्कस करूंगा फिजिकल पार्ट MTS1 का, जिसमें फर्स्ट क्वेश्चन है the value of X and Y in the following redox reaction. देखो वैसे तो ये डिसप्रोपोर्शनेट रिएक्शन है, तो आपको ये एक्स, वाई और एक्स के बारे में बात करनी है। तो देखो इसको थोड़ा अलग अलग लेके बैलेंस कर दो इसको, ठीक है। तो देखो कितना आ रहा है, जीरो से प्लस फाइव, या ऐसा करते हैं बैलेंस ही कर देते हैं। तो क्लोरीन यहाँ पे दो हो गया, इधर हो गया सिक्स वाटर, और इधर हो गया ट्वेल्व एच पॉजिटिव, और इधर टू नेगेटिव टेन पॉजिटिव, इधर जीरो है तो टेन इलेक्ट्रॉन इधर हमने ऐड कर दिया। अब उसी तरह से ये इसके साथ भी ले लो, डिसप्रोपोर्शनेशन है तो Cl माइनस बैलेंस कर दिया, टू इलेक्ट्रॉन इधर। अब इधर टेन है, इधर टू है, तो इधर फाइव का मल्टीप्लाई कर लेते हैं, ऐड कर देते हैं। Six H two O plus five और to six C L two, इधर हो जाएगा ten C L minus plus two C L O three minus plus twelve H positive. ये हो गया। वैसे तो इसको बेसिक मीडियम में करना है, तो आप चाहे तो इधर ट्वेल्व ओ एच माइनस इधर कर लो और ट्वेल्व ओ एच माइनस इधर कर लो, बैलेंस हो जाएगा। वाटर इधर कितना हो जाएगा, ट्वेल्व वाटर, वो यहाँ से कट जाएगा। तो खैर इसको अभी और अच्छा कर ही लेते हैं। देखो ये मिलकर क्या बना दिया, ट्वेल्व एच टू ओ। अब इसको सिंप्लीफाई कर देते हैं। तो देखो ये सिक्स से ये बचा कितना यहाँ पे, सिक्स एच टू ओ। और सिंप्लीफाई क्या हो सकता है, और क्या सिंप्लीफाई हो सकता है, टू से एक बार डिवाइड करते हैं इसको, तो ये सिक्स हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा, ये फाइव हो जाएगा, ये वन हो जाएगा, ये थ्री हो जाएगा। अब देखते हैं क्या क्या पूछा है। तो सी एल टू अपना आया थ्री और ये आया फाइव, ये आंसर हो जाएगा, ठीक है, X and Y. Next question पे चलते हैं। Which of the following set of quantum number is impossible? Impossible arrangement बोला। तो देखो भाई इसमें n इक्वल टू थ्री, तो L n इक्वल टू अगर थ्री है तो L इक्वल टू क्या हो सकता है, जीरो वन टू। M की वैल्यू जीरो माइनस वन से प्लस वन या प्लस वन से माइनस वन, मतलब ये पॉसिबल है, कुल मिलाकर ये पॉसिबल है। एक बार ऐसा करते हैं अपन चलते हैं इस वाले में देखते हैं, एक बार इस वाले में देखते हैं। अगर n की वैल्यू थ्री है तो L की वैल्यू क्या होगी, जीरो वन टू।
तो m की वैल्यू जीरो, माइनस वन से प्लस वन, माइनस टू से प्लस टू। अब ये थ्री तो नहीं आएगा ना इसमें, ये तो पॉसिबल नहीं है इसमें। तो आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ। इम्पॉसिबल अरेंजमेंट पूछा। Next, which of the following diagram correctly describes the behavior of fixed mass of ideal gas? तो टेम्परेचर इज मेजर्ड, ठीक है। पीवी ग्राफ आप जानते हो, पीवी ग्राफ अगर ड्रॉ करते हैं तो ये ऐसे कुछ आता है, तो ये तो गलत हो गया। पीवी ये भी गलत है, इसमें वी कांस्टेंट ये भी गलत हो गया। PV versus P, PV versus P अगर ग्राफ ड्रॉ करते हो तो ऐसे आएगा, पीवी इक्वल टू कांस्टेंट, क्योंकि टेम्परेचर, <clears throat> ये देखो यहाँ पे भी प्रॉब्लम है, वॉल्यूम कांस्टेंट तो है नहीं, वॉल्यूम तो बढ़ ही रहा है, जबकि यहाँ वॉल्यूम कांस्टेंट लिखा हुआ है। वीटी देख लेते हैं, V is directly proportional to T, तो वीटी ग्राफ अगर केल्विन में करोगे तो ये ऐसे है। कुल मिला के आंसर कौन सा हो जाएगा इसमें, फोर, ठीक है, आइडियल गैस के लिए। Next question, for the given reaction PCl5 से चलो PCl3 plus Cl2। अब बोला टोटल प्रेशर P है, डिसोसिएशन 50%, तो वन था तो ये जीरो जीरो वन माइनस ये हो गया पॉइंट फाइव, तो ये भी कितना आएगा पॉइंट फाइव, ये भी आएगा कितना पॉइंट फाइव। तो केपी का इक्वेशन लिख लेता हूं डायरेक्ट मैं, कितना आ जाएगा point five into point five divide by, ये भी पॉइंट फाइव ही है, और इधर आ जाएगा टोटल प्रेशर कैपिटल पी दिया है और टोटल मोल हो जाएंगे वन पॉइंट फाइव, वन पॉइंट फाइव, ये कट गया, ये थ्री आ जाएगा। तो टोटल प्रेशर इक्वल टू क्या आ जाएगा K P into three, three K P आ जाएगा, थ्री के पी आंसर हमारा हो गया। Next question, which of the following, एक minute, which of the following solution one molal will have maximum freezing। तो अब आप जानते हो I into C is directly proportional to होता है बॉइलिंग पॉइंट, इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होता है क्या, फ्रीजिंग पॉइंट। अब I into C जिसका कम होगा, जिसका कम होगा उसका फ्रीजिंग पॉइंट क्या होगा, ज्यादा होगा। I कम होना चाहिए कुल में। तो देखो ये फोर मोल देगा डिसोसिएट होने पर, <clears throat> ये थ्री, ये टू, ये नॉन इलेक्ट्रोलाइट है, मतलब इसका I की वैल्यू कितनी है वन।
तो सबसे कम आई इंटू सी किसका आएगा, 4 का, उसी का फ्रीजिंग पॉइंट क्या होगा, सबसे ज्यादा होगा। मैक्सिमम पूछा है आपसे, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, fourth answer. Next, a graph plotted between log k versus 1 by t. तो Arrhenius activation energy, Arrhenius equation, log of k equal to log of A minus E A upon 2.303 R into 1 by T. तो ग्राफ का नेचर क्या रहा, y equal to C minus M और ये क्या हो गया x। Intercept positive negative slope, answer ये पॉजिटिव नेगेटिव स्लोप, ठीक है। Next, keep the standard electrode potential of the following. तो इसमें देखो किसका निकालना है, इसका निकालना है, MnO2 से Mn2 positive का निकालना है। अब इसमें कोई कॉमन फैक्टर ये वाला है Mn plus three, ऐसे हमने एक डायग्राम अपना बना लिया। अब देखो यहां पे आएगा प्लस फोर, तो आप जानते हो डेल्टा जी इक्वल टू क्या होता है, माइनस एन की वैल्यू टू एफ ई, इसका पूछा क्या है स्टैंडर्ड ई नॉट, चलो है ई नॉट ये पूछा है। इधर डेल्टा जी वन निकाल ले रहा हूं, delta G naught delta G naught one minus N की वैल्यू वन एफ, अब इसका ई नॉट दिया हुआ है, एम एन ओ टू से एम एन प्लस थ्री का दिया हुआ है point nine five, point nine five. इधर आ जाते हैं, delta G naught two equal to minus N की वैल्यू वन एफ, इसका ई नॉट प्लस थ्री से प्लस टू चाहिए अपने, one point five one, one point five. अब आप जानते हो कि डायरेक्ट जाने और इनका सम क्या होता है, इक्वल होता है एक्सटेंसिव प्रॉपर्टी स्टेट फंक्शन के लिए। सो डेल्टा जी नॉट अपन क्या लिख सकते हैं, delta G naught one plus delta G naught two minus two F E naught equal to minus ये एफ लिख देता हूं जीरो पॉइंट नाइन फाइव, फिर ये भी माइनस ही आ जाएगा, minus one F into one point five one. अब देखो ये माइनस से मल्टी, एफ से एफ तो कट जाएगा, खैर माइनस से मल्टीप्लाई किया प्लस, ये भी प्लस हो जाएगा। So E naught equal to point nine five plus one point five one divided by कितना हो जाएगा, ठीक है, प्लस में ही आंसर आना चाहिए, कुल मिला के प्लस में आंसर आएगा, प्लस में आंसर एक ही है ही अपने पास, सीधे टिक कर दिया, सॉल्व आगे करने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ओके, तो ये पार्ट ए में था, पार्ट बी में फिजिकल, ओके ये रहा पार्ट बी में integer type question, at identical temperature and pressure the rate of diffusion of hydrogen R of H2 is three root three times of hydrocarbon है, कोई कोई हाइड्रोकार्बन है, रेट ऑफ हाइड्रोकार्बन, कोई बात नहीं, तो R of H2 divide by R of hydrocarbon, बाकी सब कांस्टेंट है वैसे तो, molar mass of hydrocarbon divided by two. अब R of H2 क्या है, ये कितना है, थ्री रूट थ्री है आर ऑफ हाइड्रोकार्बन, ये कट जाएगा। अब देखो आप, तो मोलर मास ऑफ, और इनका एक काम करते हैं, इनका स्क्वायर कर देते हैं, ठीक है, थ्री रूट थ्री ही तो है ना, तो इसका स्क्वायर कर दो तो हो जाएगा नाइन रूट थ्री, ये रूट हट जाएगा इसका, ये हो जाएगा nine equal to molar mass of hydrocarbon divided by C N H two N minus two. अरे यार क्या लिख दिया ये, okay, molar mass of hydrocarbon divided by two, तो मोलर मास ऑफ हाइड्रोकार्बन कितना हो जाएगा 54। अब आपको क्या करना है, दिया हुआ है ना ये formula, that is equal to C N H two N minus two, तो अपन लिख सकते हैं twelve N plus two N minus two into one, ये लिख सकते हैं, इक्वल टू कितना हो गया 54। एन की वैल्यू निकाल लो यहां से सॉल्व करके, ठीक है। Next, the concentration of R इस तरह से दिया हुआ मेजर्ड है फंक्शन ऑफ टाइम। देखो इसमें ये भी चेंज हो रहा है, ये भी चेंज। अब इसमें एक बार लगा लेते हैं, जैसे एक बार जीरो ऑर्डर चेक कर लेते हैं। तो जीरो ऑर्डर इक्वल टू क्या होता है, A naught minus A T equal to K T.
तो ए नॉट माइ, ये भी चेंज हो रहा है, ये भी चेंज हो रहा है, ये भी चेंज हो रहा है, ये भी चेंज हो रहा है। तो हमें देखना है कि क्या ये दोनों के इक्वल टू क्या लिख सकता हूं, A naught minus A T divide by T. अगर ये जितना भी दिया है डेटा, अगर A naught minus A T by T equal to constant अगर आ गया तो इसका मतलब कौन सा ऑर्डर है, जीरो ऑर्डर, क्योंकि इस इक्वेशन को फॉलो कर रहा है। तो पहले वाले का देख लेते हैं, 25 आ जाएगा, 25 नहीं आएगा, 0.25 आएगा, 0.25 डिवाइडेड बाई 0.05 ये आ गया। दूसरे वाले का, दूसरे वाले का करके देखो, A naught minus A T 0.35 आएगा, ये 0.35 डिवाइडेड बाई ये कितना आएगा, time 0.12 minus sorry point one two, point one, point one two, तो 12 इसी के आसपास आना चाहिए, एक कांस्टेंट ही आ रहा है वैसे तो। ये हो गया 0.75, एक्स की वैल्यू कितनी आई 0.25, ठीक है, 0.25 बाई 0.05 सही है। और इधर एक्स कितना आएगा 0.35, ठीक है, डिवाइडेड बाई ये हमारे पास टाइम। तो डिवाइड करके देख लीजिएगा, के कांस्टेंट आएगा, सो जीरो ऑर्डर रिएक्शन, ठीक है, इसी तरह से किया जाता है। थर्ड है, if 8 gram of radioactive isotope has half life, radioactive पहले तो है, इसका मतलब ये फर्स्ट ऑर्डर हो गया, फर्स्ट ऑर्डर। हाफ लाइफ दिया है 8 ग्राम का दिया है इतना इतना hours, the half life of 2 gram same substance का। तो आप जानते हो for first order half life क्या होता है, 0.693 divided by K, does not depend on concentration, concentration पे डिपेंड नहीं करता, मतलब जितना भी ले लो, जितना 8 ग्राम का होगा उतना ही किसका होगा, 2 ग्राम का। तो आंसर इसका सीधा सीधा कितना हो जाएगा, 10 ही हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं। ओके, तो ये रहा हमारा सारा फिजिकल केमिस्ट्री का पार्ट, बाकी जो बचा है वो दूसरे सर करेंगे डिस्कस। तो बिल्कुल बेसिक से ही क्वेश्चन बनाया गया था, एनसीईआरटी बेस्ड जैसा आता है। अच्छा पेपर भी हुआ होगा आपका। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, नेक्स्ट पेपर में। Thank you very much.
Hello students, मैं Dayal Chaudhary, team CLC team chemistry. अपन JEE मेन का फर्स्ट पेपर यहाँ पे इनऑर्गेनिक का पार्ट डिस्कस करने जा रहे हैं। Which order is incorrect for their property. Property दी है आगे और उनका सीक्वेंस अपने को बताना है। तो फर्स्ट सीक्वेंस की अगर अपन यहाँ पर बात करें तो ये आपका रॉन्ग हो गया। ट्रांजिशन कंट्रक्शन की वजह से गैलियम की साइज स्मॉल हो जाती है किससे, गैलियम की साइज स्मॉल हो जाएगी किससे, एल्यूमिनियम से। ये रहेगा यहाँ पे सीक्वेंस। इसकी आपकी 143 पिकोमीटर के आसपास होती है, इसकी 135 पिकोमीटर के नियर बाई होती है। तो इस वजह से आपका फर्स्ट सीक्वेंस ही यहाँ पे इनकरेक्ट हो जाएगा। सेकंड सीक्वेंस में भी आपको डेटाबेस देखना है। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which pair isostructural and iso electronic. यहाँ पे आपको देखना है कि इसमें इलेक्ट्रॉन के नंबर भी सेम हो और स्ट्रक्चर भी यहाँ पे सेम हो। तो यहाँ पे अपन बात करें कार्बोनेट, कार्बोनेट का sp2 हाइब्रिडाइजेशन है, कोई लोन पेयर है नहीं सेंट्रल एटम पे, तो ये ट्राइगोनल प्लेनर शेप आ जाएगी। वैसे ही नाइट्रेट आयन की बात करें, यहाँ पे भी sp2 हाइब्रिडाइजेशन है नाइट्रोजन का, तो N double bond O, O minus और ये आपका कोऑर्डिनेट बॉन्ड हो जाएगा। क्लियर? वैलेंस यहाँ पे देखें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन भी इनके अंदर सेम होंगे। कार्बन के अंदर कितने होते हैं, ट्वेल्व, सिक्स इलेक्ट्रॉन। ऑक्सीजन में कितने होते हैं, एट, तो ऑक्सीजन कितनी होगी, थ्री, तो ट्वेंटी फोर ये आ गए, प्लस दो ये हो गए। क्लियर? तो थर्टी टू इलेक्ट्रॉन आ गए टोटल। यहाँ पे देखें सेवन, ट्वेंटी फोर, थर्टी वन हो गया और ये थर्टी टू हो गए। तो आपका आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। Which metal does not gives blue colour in liquid ammonia. आपको पता है लिक्विड अमोनिया में जितने भी अल्कलाई मेटल्स है वो ब्लू कलर देती है, अमोनेटेड कैटायन बन जाता है, अमोनेटेड इलेक्ट्रॉन बनता है। लेकिन सेकेंड ए में बेरिलियम और मैग्नीशियम ऐसा नहीं कर पाते, इनका स्मॉल साइज होने की वजह से वैलेंस इलेक्ट्रॉन टाइटली होल्ड रहते हैं किससे, न्यूक्लियस के साथ, तो आपका बेरिलियम नहीं करेगा। नेक्स्ट अपन बात करें orange acidic K two C R two seven. Potassium dichromate का जो कलर होता है वो ऑरेंज होता है और ये यहाँ पे प्लस सिक्स में है एसिडिक मीडियम में, ये हमेशा याद रखना आपका स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। जब ये रिड्यूसिंग एजेंट से टकराएगा तो यहाँ पे देखो सल्फाइट आयन है, मतलब ये प्लस फोर में, तो ये आपका यहाँ रिड्यूसिंग एजेंट हो जाएगा, तो ये इसको सल्फेट आयन में कन्वर्ट कर देगा और खुद चला जाएगा क्रोमियम में प्लस थ्री में। तो कौन सा कंपाउंड बन जाएगा यहाँ, तो थर्ड आपका यहाँ पे आंसर हो जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं अपन। टोटल स्ट्रक्चर आइसोमर्स ऑफ, ये आपको कॉम्प्लेक्स दे दिया, यहां से इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट पता चल रही है कि ये किसमें है, प्लस थ्री में। यह प्लस थ्री में होता है तो कोऑर्डिनेशन नंबर फोर होती है। तो देखिए यहाँ पे ए यू, पहले फर्स्ट बैलेंस करो न्यूट्रल मॉलिक्यूल से, फिर आपका एस सी एन मोनोडेंटेड है सारी, एन ओ टू और एम्बीडेंटेड है, तो ये आपका बाहर कौन आ जाएगा, साइनाइड। क्लियर। तो एक तो ये हो गया। दूसरी स्ट्रक्चर कौन सी हो जाएगी, A U N S three two S C N, इस बार साइनाइड को अंदर ले ले और एनओ नाइट्राइट आयन बाहर आ जाएगा। Third A U N S three two, cyanide ion भी अंदर हो गया, एनओ टू अंदर हो गया, इस बार थायोसाइनेट आयन को मैं बाहर कर देता हूं। तो ये तीन आपस में आयनाइजेशन आइसोमर हो गए। फिर ये दोनों एम्बिडेंटेड लिगेंड है, तो यहां पे चार ये लिंकेज आइसोमरिज्म दे देंगे। कैसे, ये आपका गोल्ड है, गोल्ड से एक बार तो एस सी एन जुड़ जाए और एक बार एनओ टू का एन जुड़ जाए। दूसरी बार गोल्ड में ये आपका एस सी एन जुड़ा रहे, लेकिन इसमें O N O oxygen donor site आ जाए। थर्ड आए जिसमें इसका एन सी एस नाइट्रोजन दे और दूसरे में भी नाइट्रोजन दे। फोर्थ आ जाएगा जिसमें इसका नाइट्रोजन लोन पेयर दे रहा है और यहाँ पे ऑक्सीजन लोन पेयर दे रहा है। तो one two three four, four आ गए लिंकेज आइसोमर। अब देखिएगा ये भी एम्बिडेंटेड, तो फोर ये दे देगा और फोर ही ये दे देगा आपका। क्लियर। तो कितना हो गया, four plus four plus four, कितने आ गए, टोटल हो गए ट्वेल्व लिंकेज। इसके अलावा अपन बात करें आयनाइजेशन आइसोमर की, तो तीन हो गए आयनाइजेशन। ऐसे टोटल पंद्रह लग रहा है अपने को देखने पे, लेकिन ये फिफ्टीन होगा नहीं, क्योंकि ये वो तीन कॉमन स्ट्रक्चर हैं जो ऑलरेडी इनमें इंक्लूड हो चुकी है। क्लियर। मतलब ये टोटल ट्वेल्व लिंकेज है, इनमें तीन आपस में कैसे हैं, आयनाइजेशन आइसोमर भी है। तो ऐसे में आपका टोटल कितना माना जाएगा, ट्वेल्व ही माना जाएगा। लेकिन जब पूछे लिंकेज, लिंकेज ट्वेल्व है, पूछे आयनाइजेशन वो कितने हैं, तीन, तो ऐसे टोटल स्ट्रक्चरल भी ट्वेल्व ही मानी जाएंगे। क्लियर।
बाकी यहाँ पे बात है स्टीरियो आइसोमेरिज्म की कर नहीं रहा है, वरना बाकी ये जीआई भी शो कर सकता है। ओआई ये देगा नहीं क्योंकि ओआई के लिए थ्री डायमेंशनल होना जरूरी है। क्लियर? नेक्स्ट, हाँ तो इसमें आंसर आपका कौन सा आ जाएगा? ट्वेल्व। नेक्स्ट अपन चलते हैं। यहाँ पे अपन ऐसे बात कर रहा है कि ये कॉम्प्लेक्स दे दिया, इसमें आयरन और कार्बन के बीच बॉन्डिंग करेक्टर कैसे होंगे, तो आपको बताइए पाई एसिड लिगेंड है, ये क्या करता है, सिग्मा डोनर तो है ही है, लेकिन इससे डी से इलेक्ट्रॉन भी ले लेगा, पाई बॉन्ड भी बन जाएगा, अपने वेकेंट पाई स्टार मतलब पाई एंटी बॉन्डिंग मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल में इलेक्ट्रॉन ले लेगा। तो ऐसे में आपका आ जाएगा सिग्मा एंड पाई बॉन्ड, दोनों करेक्टर है इसमें। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। सिनर्जिक फिनोमिना नहीं है, ये ऑर्गेनिक के हो गए आपके। हाँ, अब आपको दे दिया पी फोर ओ टेन, इसमें पीओपी लिंकेज बताने हैं, तो आपको पता है इसकी स्ट्रक्चर कैसी होगी। एक पीओपी लिंकेज ये आ जाएगा और एक पीओपी ये आएगा। One two three four five six, total six POP linkage हो। हाँ, कंप्लीट स्ट्रक्चर बनाना चाहिए तो ये भी रहेगा, और पी फोर ओ सिक्स बनाते तो ये डबल बॉन्ड नहीं होते आपके पास। क्लियर? नेक्स्ट, बॉन्ड ऑर्डर आपको देखना है यहाँ, तो एमओटी अप्लाई करके देखना है इसका बॉन्ड ऑर्डर। यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन निकलता है ऑर्बिटल डायग्राम से, तो आपको पता चलेगा सिग्मा टू एस स्टार से निकलता है। तो ऐसे में इसका बॉन्ड ऑर्डर है वो थ्री से भी ज्यादा हो जाएगा। हालांकि इसको थ्री पॉइंट फाइव लिखना रॉन्ग है, लेकिन थ्री पॉइंट फाइव के नियर बाई पहुंच जाता है, ये अपन बात कर सकते हैं। इसकी बात करें थर्टीन इलेक्ट्रॉन है तो टू पॉइंट फाइव आ जाएगा, इसमें थर्टीन इलेक्ट्रॉन है टू पॉइंट फाइव आ जाएगा। जो स्पीसीज सेम इलेक्ट्रॉन रखती हैं उनमें बॉन्ड ऑर्डर भी सेम होता है और उनकी मैग्नेटिक प्रॉपर्टी भी सेम होती है और उनका मॉलिक्यूलर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन भी सेम होता है, इसको छोड़ के। क्लियर? बाकी ये फोर्टीन है, इसमें फोर्टीन इलेक्ट्रॉन, तो इनका बॉन्ड ऑर्डर होगा थ्री, और इसमें ट्वेल्व है, इनमें बॉन्ड ऑर्डर आएगा दो। तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा? नेक्स्ट अपन बात करते हैं तो आंसर कितना आ जाएगा, दो स्पीसीज ऐसी हैं। In which of the following how many species give N two on heating. Ammonium salt जितने भी होते हैं ना, उनको हीट करने पर अमोनिया रिलीज होती है, और अगर अमोनिया स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट से टकरा गई तो वो एन टू में कन्वर्ट हो जाएगी, एच टू वो यहां से हट जाएगा। डन। तो यहां पे देखो अमोनियम सॉल्ट है और ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, इस वजह से इस, अगर इसको हीट करोगे ना तो अमोनिया बनेगी, एच टू ओ बनेगा और एम्फोटेरिक ऑक्साइड बन जाएगा सी आर टू ओ थ्री। और ये भी स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, तो पहले अमोनिया बनेगी लेकिन अमोनिया तुरंत चला जाएगा N two plus H two O और इसका भी एम्फोटेरिक ऑक्साइड बन जाएगा एम एन ओ टू। यहाँ पे ये स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो अमोनिया बनेगी लेकिन वो चला जाएगा N two H two O, C L two O बनेगा लेकिन वो अनस्टेबल होने से सी एल टू और ओ टू में टूट जाएगा, तो यहाँ से एन टू बन जाएगी। ये आपका स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है तो यहाँ से भी एन टू ओ बन जाएगा, एन टू बन जाएगी, एच टू ओ बन जाएगा, ओ टू बन जाएगी और आपका आई टू यहाँ से निकल जाएगा। कितनी स्पीसीज हो गई टोटल? फोर। ये आपका क्या होगा, रिड्यूसिंग एजेंट माना जाता है साइनाइड वैसे भी। तो यहां से अगर बात करें तो अमोनिया ही बनेगी, ठीक है, हीट करने पर क्या बनने वाली है, अमोनिया प्लस एच सी एन बनेगा। इसको हीट करेंगे तो अमोनिया बनेगी और एच टू एस ओ फोर बन जाएगा। तो ये भी गया, ये गया, ये गया। इसको हीट करेंगे तो अमोनिया बन जाएगी और एच सी एल बन जाएगा, तो ये भी गया। अब बच गया ये। जब अमोनियम सॉल्ट में एनायन का सेंट्रल एटम खुद नाइट्रोजन हो तो एवरेज ऑक्सीडेशन स्टेट का प्रोडक्ट बनाते हैं, तो ये एजाइड है तो माइनस वन है और इसमें नाइट्रोजन माइनस थ्री है, तो इसका एवरेज कितना आ जाएगा, minus four by four nitrogen तो माइनस का वन। इसका मतलब अगर इसको हीट करोगे तो N two H two product बनने वाला है। तो आपके पास सिर्फ ये चार है, तो आंसर इसका आ जाएगा फोर। क्लियर? तो ये था आपका पेपर। आई होप समझ में आया होगा अच्छे से। अगर किसी को किसी क्वेश्चन में डाउट है तो आप यहाँ से उसका वीडियो सॉल्यूशन देख सकते हैं। ओके, थैंक यू, जय CLC.
हाँ बेटा, ऑर्गेनिक का हम लोग स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 14 से। 14 नंबर क्वेश्चन में है कि एक हमारे पास ये कंपाउंड गिवन है और इस कंपाउंड में हमें विदाउट डबल बॉन्ड को अफेक्ट किए हुए ट्रिपल बॉन्ड के रिडक्शन से एक सिस एल्कीन को प्रोड्यूस करना है, ठीक है। तो सिस एल्कीन को प्रोड्यूस करना है और हम सबको पता है कि सिस एल्कीन अगर हमें बनाना है एल्काइन से तो सबसे बेहतर रीजेंट हमारे पास है Lindlar catalyst hydrogen PD CaCO3, जिसके थ्रू हम लोग क्या कर सकते हैं, विदाउट अफेक्टेड डबल बॉन्ड हम लोग ट्रिपल बॉन्ड को सिस एल्कीन में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 14 का आंसर हमारा क्या आ जाएगा बेटा, सेकंड। हाँ बेटा, question number 15, the pair of each of the following reaction result the pair of diastereomer. Pair of diastereomer को प्रोड्यूस करना है। तो अगर हम लोग ऑप्शन नंबर सेकंड पर आए तो यहां पर मार्कोनिकॉव एडिशन होगा और मार्कोनिकॉव एडिशन की वजह से यहां पर जो प्रोडक्ट हमें मिलने वाला है वो क्या मिलेगा भाई, एक डायस्टीरियोमेरिक फॉर्म के फॉर्म में आएगा, दो डायस्टीरियोमर बनेंगे, इसका मतलब दिस कंपाउंड या this reaction produce the pair of isomer, pair of diastereomer. Clear है? अगला क्वेश्चन हमारे पास 16 है, when the phenol is treated with excess of brominated water it gives, सभी को पता है white precipitate of 2,4, 6 tribromophenol, ठीक है, ये प्रोड्यूस होगा, electrophilic substitution reaction take place करता है ऑर्थो और पैरा पोजीशन पर। हमारे पास दो ऑर्थो पोजीशन है, that is 2, 6 and 1 para position है हमारे पास 4, सभी जगह पर ब्रोमो का सब्स्टिट्यूशन होगा जिससे एक white precipitate of 2, 4, 6 tri bromophenol का प्रोडक्शन होगा। अगला क्वेश्चन हमारे पास ARSE मतलब एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन इलेक्ट्रोफिलिक से दोबारा से है। हमें इस 1, 3 डाइक्लोरोबेंजीन में सल्फोनेशन परफॉर्म करना है। 1, 3 डाइक्लोरोबेंजीन में सल्फोनेशन देखें तो इस क्लोरीन की रिस्पेक्ट पर ये हमारे पास पैरा पोजीशन है, इस क्लोरीन के रिस्पेक्ट पर ये पैरा पोजीशन है, और हमें पता है जो क्लोरिनेशन होता है वो हमारा पैरा पोजीशन पर बड़ी आसानी से परफॉर्म करता है, सॉरी सल्फोनेशन हमारा पैरा पोजीशन पर बड़ी आसानी से परफॉर्म करता है, क्योंकि सल्फोनेशन में जो SO3H ग्रुप आता है वो एक बल्कि ग्रुप होता है जिसकी वजह से उसका अटैक सुटेबल होता है कहां पर बेटा, पैरा पोजीशन पर। तो पैरा पोजीशन पर अटैक ये हो रहा है तो हमारा आंसर क्या आ जाएगा बेटा, सेकंड। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, <clears throat> which of the following reaction will undergoes an elimination reaction and the alkene is formed as a product। निम्नलिखित में से कौन सी अभिक्रियाओं में विलोपन अभिक्रिया से गुजरेगी और उत्पाद में एल्केन बन जाएगा। सिंपल सी बात है, अगर हम लोग बात करें तो यहां पर जो है ये कार्बोकैटायन सब के सब ब्रिजेड पर आ रहे हैं, ये ब्रिजेड कार्बोकैटायन है और ब्रिजेड कार्बोकैटायन या ब्रिज पर सब्स्टिट्यूशन या एलिमिनेशन किसी तरह से पॉसिबल नहीं होता। लेकिन अगर हम लोग यहां पर देखें तो एक क्वाटरनरी अमाइन हमारे पास है और क्वाटरनरी अमाइन एक सुटेबल सब्सटेंस है हॉफमैन डिग्रेशन का, और हॉफमैन डिग्रेशन की वजह से हमारा क्या बनता है, एल्कीन। तो ये अभिक्रिया हॉफमैन डिग्रेशन के थ्रू क्या प्रोड्यूस कर देगी बेटा, एल्कीन। अगला हमारे पास है consider the following sequence reaction, निम्नलिखित अनुक्रम पर विचार करें और सीधे सीधे सभी को दिख रहा होगा, एक सिंपल सी बात दिख रही होगी कि यहां पर B R two oblique K O H है, ये हमारे पास अमाइडो ग्रुप है, सब्स्टिट्यूशन टेक प्लेस करेगा इस पर, ये ग्रुप निकलेगा और हमारे पास जो रिएक्शन का फॉर्मेट या जो प्रोडक्ट बनेगा वो हमारे पास ये वाला, ये अटैक करेगा इस पर, जो बनेगा वो क्या बनेगा भाई, हॉफमैन, या हम लोग बोल सकते हैं कि हॉफमैन ब्रोमोमाइड रिएक्शन का फॉर्मेट है और हॉफमैन ब्रोमोमाइड रिएक्शन से बनने वाला प्रोडक्ट क्या आ जाएगा बेटा, सेकंड। अगला क्वेश्चन हमारे पास गिवन है कि the periodic acid split the glucose in fructose and formic acid and formaldehyde, the ratio of the formic acid and formaldehyde from the glucose and fructose, मतलब ग्लूकोज के अंदर कितना <clears throat> फॉर्मिक एसिड बन रहा है और कितना हमारे पास फॉर्मल्डिहाइड बन रहा है, और फ्रक्टोज के अंदर कितना फॉर्मिक एसिड बन रहा है और कितना फॉर्मल्डिहाइड बन रहा है, इसका हमें रेशियो बताना है। ऑब्वियस सी बात है, जब हम लोग बात करते हैं तो ग्लूकोज के 6 नंबर ऑफ कार्बन से हमारे पास क्या प्रोड्यूस होता है, एक फॉर्मल्डिहाइड। मतलब ग्लूकोज का जब हम लोग ऑक्सीडेटिव क्लेवेज करते हैं तो ग्लूकोज के ऑक्सीडेटिव क्लेवेज से क्या बनता है बेटा, 5 ऑफ फॉर्मिक एसिड, क्लियर है। और साथ में साथ एक क्या बनता है बेटा, फॉर्मल्डिहाइड, एक क्या बनता है, फॉर्मल्डिहाइड। तो ग्लूकोज के रेशियो क्या हो गया भाई, फाइव इज टू वन। और अगर हम लोग बात करते हैं फ्रक्टोज, तो फ्रक्टोज में हमारे पास 3 फॉर्मिक एसिड बनते हैं और एक हमारा क्या बनता, दो हमारे क्या बनते हैं, फॉर्मल्डिहाइड। तो हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या आएगा ग्लूकोज के लिए, five is to one formal, formic acid versus formaldehyde, और फ्रक्टोज के लिए three is to one, three is to two formic acid versus formaldehyde. I think समझ आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर 7 इंटीजर का हमारे पास है, which of the following reaction total number of pi bond in compound B is 8x। हमें 8x की वैल्यू को कैलकुलेट करना है, ठीक है। तो सबसे पहले जब हम लोग रिएक्शन करा रहे हैं एनहाइड्राइड से, तो एनहाइड्राइड से जब कभी भी बेंजीन रिएक्ट करता है तो वहां पर एसाइलेशन टेक प्लेस करता है। मतलब बेंजीन के एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन से क्या बनेगा बेटा, एसिटोफिनॉन, एसाइलेशन होगा, ये बन जाएगा C double bond O C H three, ठीक है। अब अगर हम लोग देखें तो आगे हम लोग KOH के साथ रिएक्शन करा रहे हैं। KOH के रिएक्शन का मतलब कौन सी रिएक्शन हो गई बेटा, एल्डोल। और अगर एल्डोल हो रही है तो एल्डोल होने पर प्रोडक्ट कुछ ये बनेगा हमारे पास, पहले ये आया C double bond O C H two C O H C H three और यहां पर हमारे पास ये रिंग लग जाएगी, ठीक है। अब बेटा यहां पर हीटिंग इफेक्ट कह रहा है, और हीटिंग इफेक्ट का मतलब एलिमिनेशन होगा, एलिमिनेशन का मतलब एल्कीन, H यहां से OH यहां से, हमारे पास क्या बन जाएगा, ये बेंजीन, ये C डबल बॉन्ड O, ये क्या बेटा C H double bond C, C H three, और ये हमारे पास ये बेंजीन, ठीक है। अब total number of compound B में हमें देखने हैं, ये हमारा बी कंपाउंड है बेटा। 3 पाई बॉन्ड इधर से आ गए, 3 पाई बॉन्ड इधर से आ गए, कितने हो गए 6, ये कितना हो गया 7, और ये क्या हो गया 8। Total number of pi bond कितने हैं 8, और हमें वैल्यू किसकी निकालनी है 8x की, तो 8x की वैल्यू क्या हो जाएगी 8 into eight, your answer is 64। इस क्वेश्चन में हमारे पास है which of the following figure हमारे पास X Y represented the number of times of Hofmann methylation take to remove the nitrogen from the compound. Value निकालनी है हमें टेन एक्स प्लस वाई की। देखते हैं, देखो बेटा सीधा सीधा ये हॉफमैन डिग्रेडेशन का क्वेश्चन है हमारे पास, जहां पर हम लोग अमाइन को कन्वर्ट करते हैं क्वाटरनरी अमाइन में, हीट करते हैं जिससे कि हमारा एल्कीन बनता है और नाइट्रोजन रिमूव हो जाता है। तो अगर इस कंपाउंड में नाइट्रोजन को रिमूव करना है तो एक बार मिथाइलेशन, दूसरे बार मिथाइलेशन से एल्कीन इधर से, और इधर से तीसरी बार मिथाइलेशन, मतलब यहाँ पर नाइट्रोजन को रिमूव करने के लिए हमें तीन बार मिथाइलेशन करना पड़ेगा। मतलब x की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा, थ्री। इस वाले पर ऑलरेडी मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है, तो एक मिथाइलेशन और ये दो मिथाइलेशन, दो एल्कीन बनेंगी, एक एल्कीन इधर से और एक एल्कीन इधर से, ये वाला एक एल्कीन और एक वाला ये वाला एल्कीन, ठीक है ना। इसका मतलब यहाँ से हमारे पास कितना आ गया, y बराबर कितना बेटा, टू। तो हमें वैल्यू क्या निकालनी थी, टेन एक्स प्लस वाई की, क्लियर है। तो टेन एक्स प्लस वाई की वैल्यू क्या आ गई, टेन एक्स प्लस वाई बराबर फाइव, योर आंसर इज फिफ्टी। अगला क्वेश्चन है, total number of the D isomer of the D glucose in between the following listed compound are two M, then find out the value of two M. Two M की वैल्यू हमें निकालनी है। कुल मिला के हमें ग्लूकोज के जो आइसोमर पॉसिबल है उन्हें निकालना है, डी ग्लूकोज के। डी ग्लूकोज के कौन कौन से आइसोमर हो सकते हैं भाई? मेलानोज होता है, फ्रक्टोज होगा डी ग्लूकोज का फंक्शनल आइसोमर, ये हमारे पास ग्लूलोज, ये ग्लूलोज है बेटा, यहां पर थोड़ा सा मिस्टेक है, ये हमारे पास क्या है, ग्लूलोज, नॉट सी, ये हमारे पास क्या है, ग्लूलोज हमारे पास आया है, इसको सही कर लेना, इंग्लिश हिंदी में थोड़ा सा गड़बड़ हुआ है। ये हमारे पास है ग्लूलोज, ठीक है, ये हमारा आइसोमर होगा। उसके बाद हमारे पास डी एल्डोज हमारा आइसोमर होगा, D galactose, D galactose, D galactose is also isomer of D glucose. So total कितने आ गए, एराबिनोज और राइबोज तो हो नहीं सकता, तो हमारे पास कौन से आ गए, mannose, fructose, galactose, aldose and galactose. तो हमारा आंसर क्या आ गया भाई, मैनानोज, फ्रक्टोज, गैलोज, एल्डोज और गैलेक्टोज। तो टोटल हमारे पास कितने आइसोमर आ गए, पांच। निकालना क्या है, two into five, two into five is equal to कितना आ गया, टेन। हमारा आंसर क्या आ जाएगा, टेन। ये क्वेश्चन हमारे पास है, the acidic group in the given compound is eleven x, eleven x हमें निकालना है। अब हमारे पास ये गिवन कंपाउंड में तो बेटा यहां पर तो सबसे पहले तो एन एच थ्री है, पॉजिटिव है, ठीक। अगर हम लोग यहां पर एसिडिक ग्रुप के बारे में बात करें, मतलब कहां कहां से H पॉजिटिव निकल सकता है, तो हमारे पास केवल एक ही ग्रुप ये नजर आ रहा है एन एच थ्री पॉजिटिव, जो H पॉजिटिव को रिलीज करके किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, एन एच टू में कन्वर्ट हो जाएगा। इसका मतलब यहां पर number of acidic group only one है, तो इलेवन एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी बेटा हमारे पास, eleven. Done.
Myself Dinesh Dadhich, team chemistry CLC. Advance का DCM फर्स्ट पेपर डिस्कस कर रहे हैं और सेक्शन बी में डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें वन और more than one correct type के क्वेश्चंस को हम डिस्कस करेंगे। अच्छा, first questions, one mole of an ideal gas allowed expand isothermally at 27 degree centigrade.
Till its volume is tripled, जिसका वॉल्यूम कितने टाइम हो गया, इनिशियल वॉल्यूम का 3 टाइम है। If expansion is carried out reversibly, expansion reversibly होता है तो हमें सिलेक्ट स्टेटमेंट करने हैं, करेक्ट स्टेटमेंट। आर की वैल्यू इतनी कंसीडर करनी है और लॉग 3 की वैल्यू 0.48 कंसीडर। थर्मोडायनेमिक्स का एक ब्यूटीफुल अच्छा क्वेश्चन है। डी स्टूडेंट्स में हम डिस्कस करते हैं तो आइसोथर्मली प्रोसेस है। आइसोथर्मली प्रोसेस के लिए delta E is equal to अपने पास होता है Q plus W। Isothermal process में delta E equal to zero हो गया, it means that Q is equal to minus of W हो जाएगा, Q is equal to minus of W। और आइसोथर्मल रिवर्सिबल प्रोसेस के लिए जो W होता है, W is equal to minus of 2.303 N R T log V2 upon V1 होता है। डियर स्टूडेंट्स देखना, W is equal to minus two point three zero three, N की वैल्यू 1 हो गई, R twenty five by three हो गया, T की वैल्यू अपने पास 300 केल्विन है और log V2 upon V1 ये वैल्यू कितनी हो गई, 3 हो गई। डियर स्टूडेंट्स ये वैल्यू अपने पास अगर 3 आ गई तो ये वैल्यू अपने को दे रखी है 0.48। अगर इसे सोल्व करते हैं तो अपने पास W is equal to हो जाएगा minus two seven six three joule per mole अपने पास हो जाएगा। ये W आ गया माइनस में, तो Q is equal to कितना हो गया था, माइनस ऑफ W, तो Q is equal to अपने पास हो जाएगा two seven six three joule per mole, joule per mole. कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, फर्स्ट ऑप्शन करेक्ट हो गया। देखते हैं next, delta S system. Delta S system के लिए हम लिख सकते हैं delta S system is equal to अपने पास होता है delta S system is equal to N R L N V two upon V one, ये होता है अपने पास N R L N V two upon V one. Isothermal process है, एन की वैल्यू 1 हो गई, आर 25 बाई थ्री हो गया, एल एन को लॉग में चेंज करें तो 2.303 और लॉग अपने पास ये हो जाएगा 3 हो जाएगा। ये वैल्यू अपन सोल्व करते हैं तो ये अपने पास आता है 9.21, 9.21 joule per kelvin per mole, joule per kelvin per mole. तो ये ऑप्शन अपने पास कैसा हो गया, इनकरेक्ट ऑप्शन हो गया। अगर आइसोथर्मल प्रोसेस है और रिवर्सिबल प्रोसेस है तो delta S delta S system plus delta S surrounding सराउंडिंग, ये अपने पास डेल्टा एस यूनिवर्स होता है। और आइसोथर्मल रिवर्सिबल के लिए डेल्टा एस सिस्टम बराबर होता है डेल्टा एस सराउंडिंग, तो डेल्टा एस यूनिवर्स कितना हो जाएगा, डेल्टा एस यूनिवर्स अपने पास जीरो हो जाएगा। तो ये ऑप्शन भी क्या हो गया, करेक्ट ऑप्शन हो गया। अगर हम कैलकुलेट करते हैं डेल्टा एस सराउंडिंग, तो डेल्टा एस सराउंडिंग अपने पास हो गया W minus of Q system minus of Q system divided by T. तो अपने पास डेल्टा एस सराउंडिंग जो हो जाएगा वो अपने पास हो जाएगा minus two seven six three divided by three hundred, तो ये अपने पास हो जाएगा minus nine point two one joule per kelvin per mole. कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, फोर्थ ऑप्शन भी अपने पास करेक्ट हो गया। Okay dear students, next discuss करते हैं। Next, the rate equation for the gaseous phase AB two and AB observe to by the mechanism, different different mechanism दी हुई है और हमसे पूछा है कौन सी मैकेनिज्म पॉसिबल है और ऑर्डर कितनी आनी चाहिए। एबी के रिस्पेक्ट में तो टू आनी चाहिए और बी टू के रिस्पेक्ट में कितनी होनी चाहिए, वन होनी चाहिए। तो डियर स्टूडेंट्स, फर्स्ट जो ऑप्शन है उसमें तो R is equal to rate constant K consider कर लेते हैं, तो ए बी का स्क्वायर सिंगल स्टेप में हो रही है तो ए बी का स्क्वायर और बी टू, ये ऑर्डर कैलकुलेट हो रही है। और यही क्या अपने पास रेट एक्सप्रेशन है, तो रेट एक्सप्रेशन है तो ये अपने पास क्या हो सकता है, करेक्ट हो सकता है। Dear students next, two A B, A B plus A B equal to अपने पास बना है ए टू बी टू, अपने पास बना है ए टू बी टू। अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगर अपने पास यहां अगले स्टेप में गिवन है तो यही तो बना है इस स्टेप में, इस स्टेप में ये अपने पास प्रोडक्ट बना है, तो अपने पास हो जाएगा स्लो स्टेप के लिए हम काइनेटिक्स लिखेंगे सेकंड ऑप्शन में। अगर स्लो स्टेप के लिए काइनेटिक्स लिखते हैं तो R is equal to अपने पास बन गया K A two B two multiply by B two. हम फर्स्ट स्टेप है, रिवर्सिबल स्टेप है, इससे जो इंटरमीडिएट अपने पास बना है, यही तो इंटरमीडिएट आगे प्रोसीड हुआ है, तो जो इंटरमीडिएट बना है वो अपने पास क्या आ गया, ए टू बी टू। इसकी वैल्यू कैलकुलेट करना है तो equilibrium constant K dash is equal to अपने पास हो जाएगा A two B two divided by A B का स्क्वायर, ए बी का स्क्वायर। यहां से हम ए बी की वैल्यू पुट कर देते हैं तो R is equal to K K dash A B का स्क्वायर और बी टू, ये अपने पास ऑप्शन बन जाएगा, ये ऑप्शन बन जाएगा। क्या ये मैकेनिज्म फॉलो कर सकता है? बिल्कुल ऐसी मैकेनिज्म भी ये फॉलो कर सकता है। थर्ड ऑप्शन की बात करते हैं तो थर्ड ऑप्शन में ये वाला स्टेप कैसा है? स्लो स्टेप है, और ये वाला स्टेप स्लो स्टेप है तो अपने पास थर्ड में आ गया अपने पास R is equal to K A B और अपने पास हो जाएगा बी टू। क्या ऐसी मैकेनिज्म हो सकती है क्या? क्योंकि यही स्टेप कैसा हो गया? स्लो स्टेप हो गया, तो ये मैकेनिज्म नहीं हो सकती है। फोर्थ स्टेप की बात करें तो फोर्थ स्टेप में देखना, फोर्थ मैकेनिज्म में स्लो स्टेप है, स्लो स्टेप में अपने पास आ गया R is equal to K A B और अपने पास हो गया ए बी थ्री, ये अपने पास हो गया ए बी थ्री। डी स्टूडेंट्स यहाँ इंटरमीडिएट कौन हो गया? A B three A J intermediate हो गया। तो यहां से फास्ट स्टेप से हम किसको कंसीडर कर सकते हैं? फास्ट स्टेप से equilibrium constant K dash is equal to अपने पास हो गया K dash is equal to A B three upon A B और क्या हो जाएगा? बी टू हो जाएगा। अगर इसे हम रिप्लेस करते हैं इसके लिए तो R is equal to क्या हो जाएगा? K K dash A B का स्क्वायर और अपने पास हो गया बी टू। तो ये ऑप्शन भी इस काइनेटिक्स को क्या कर रहा है? फॉलो कर रहा है। तो कौन सा ऑप्शन और करेक्ट हो सकता है? ये वाला ऑप्शन भी करेक्ट हो सकता है। Okay dear students, next third question check करते हैं। Adsorption isotherm of the three gases. Adsorption से रिलेटेड है, सरफेस CHEMISTRY से रिलेटेड अच्छा क्वेश्चन है। So in the following figure there is theta is the percentage surface area of adsorbent powder charcoal. Powder charcoal है जो किसी पे सरफेस पे एड्सॉर्ब हो रहा है, उसमें से थीटा एरिया को क्या कर लिया है? एड्सॉर्ब कर चुका है। Covered by the at partial pressure of P, जो पार्शियल प्रेशर P पे ये एड्सॉर्ब कर चुका है। The gases over the adsorbent, then the which of the following statement is are correct for the monolayer formation. जहां कैसा फॉर्मेशन हो रहा है? एक लेयर का फॉर्मेशन हो रहा है। Uh, if any finite value of the pressure is show the highest extent of adsorption, A का एड्सॉर्प्शन ज्यादा हो रहा है। डी स्टूडेंट्स यहां से हम P को कंसीडर करते हैं, P को कांस्टेंट कर दिया, P को कांस्टेंट कर दिया तो जितना सरफेस कवर हुआ होगा उसी सरफेस के अकॉर्डिंग एड्सॉर्प्शन ज्यादा हुआ होगा। तो जिसके लिए वन बाई थीटा कम हो गया उसका एड्सॉर्प्शन क्या हो गया? ज्यादा हो गया। तो यहाँ एड्सॉर्प्शन किसका ज्यादा हो रहा है? C का एड्सॉर्प्शन ज्यादा हो रहा है। तो हम बोल सकते हैं कि at the any finite value of the pressure C show the highest extent of adsorption. एक तो अपने पास कौन सा हो गया, C हो गया। एंड नेक्स्ट जिसका एड्सॉर्प्शन ज्यादा होता है उसका क्रिटिकल टेम्परेचर जिसका ज्यादा होगा उसका एड्सॉर्प्शन भी क्या होगा, ज्यादा होगा। तो किसके क्रिटिकल टेम्परेचर की वैल्यू हाई रही होगी, सी के क्रिटिकल टेम्परेचर की वैल्यू हाई रही होगी। तो एक कौन सा हो जाएगा, फोर्थ वाला अपने पास करेक्ट हो जाएगा, ये वाला अपने पास क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं। Dear student, seven number questions, one three butadiene है, एक बार एसबीआर का एडिशन माइनस एटी डिग्री पे हो रहा है, एक बार एचबीआर का एडिशन 45 डिग्री सेंटीग्रेड पे हो रहा है। वन थ्री ब्यूटाडाइन की मैकेनिज्म को हम डिस्कस करते हैं तो अपने पास वन थ्री ब्यूटाडाइन एचबीआर इस पे अटैक करता है तो अपने पास फर्स्ट ऑफ ऑल कौन अटैक करेगा, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शंस होगी, H प्लस अटैक करेगा। ये जब इस पर H प्लस अटैक करेगा तो देखना ये कार्बोकेटाइन का फॉर्मेशन होगा, जो कि क्या है, स्टेबल बाई आर. इसमें रेजोनेंस हो सकता है, रेजोनेंस हो सकता है तो इससे अपने पास एक बन जाएगा ये वाला डबल बॉन्ड इधर मूव कर जाएगा और पॉजिटिव चार्ज ये आ जाएगा। इंटरमीडिएट की बात करें तो इंटरमीडिएट में ये वाला इंटरमीडिएट क्या है, मोर स्टेबल है, ये वाला इंटरमीडिएट मोर स्टेबल है। क्यों मोर स्टेबल है? सी एस थ्री के आई इफेक्ट, मिथाइल ग्रुप का आई इफेक्ट लग रहा है, और ये वाला इंटरमीडिएट है वो क्या है, लेस स्टेबल है, ये वाला इंटरमीडिएट लेस स्टेबल है। अब अगर प्रोडक्ट बनता है तो प्रोडक्ट अगर हम बनाएं तो इससे अपने पास ये वाला प्रोडक्ट बनेगा, इससे अपने पास ये वाला प्रोडक्ट बनेगा, जिसमें ये डबल बॉन्ड यहां आ गया और बी आर डबल बॉन्ड यहां हो गया और अपने पास बी आर यहां आ गया। ये वाला डबल प्रोडक्ट बनेगा, इसमें ये वाला बन जाएगा और ये वाला प्रोडक्ट हो गया, ये बी आर. ये अपने पास वन टू एडिशन हो गया और ये अपने पास वन फोर एडिशन हो गया। डियर स्टूडेंट्स, ये प्रोडक्ट ज्यादा स्टेबल है क्योंकि डबल बॉन्ड की पोजीशन, डबल बॉन्ड क्या हो गया, मोर स्टेबल, मोर कॉन्जुगेटेड हो गया, मोर हाइपर कॉन्जुगेटेड हो गया, तो डबल बॉन्ड क्या हो जाएगा, ज्यादा स्टेबल हो गया, मोर स्टेबल हो गया। तो ये प्रोडक्ट है वो थर्मोडायनेमिकली, थर्मोडायनेमिकली कंट्रोल्ड हो जाएगा। हाई टेम्परेचर पे ये वाला प्रोडक्ट बनेगा और ये टेम्परेचर काइनेटिकली कंट्रोल्ड हो गया, लो टेम्परेचर पे ये वाला प्रोडक्ट बनेगा। अब डियर स्टूडेंट्स देखते हैं, major product P is the kinetically kinetically formed by the one two addition. Kinetically product है और वन टू एडिशन से फॉर्म हो गया, तो स्टेटमेंट क्या हो गया, करेक्ट स्टेटमेंट अपने पास हो गया।
मेजर प्रोडक्ट क्यों, मेजर प्रोडक्ट क्यों? Thermodynamic product formed by the one four addition, बिल्कुल thermodynamic product and one four addition से रिलेटेड हो गया। तो सेकंड स्टेटमेंट भी कैसा हो गया, करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। Reaction intermediate of both one and second reactions is carbocation, दोनों रिएक्शंस किससे प्रोसीड हुई है, कार्बोकेटाइन से प्रोसीड हुई है। Okay, P is the one bromo but two ene, P product one bromo नहीं टू ब्रोमो है और ब्यूट वन इन हो गया। तो ये स्टेटमेंट क्या हो गया, और ये स्टेटमेंट अपने पास रॉन्ग हो गया। तो कौन से सही हो जाएंगे, first, second and third. Okay dear students, next choose correctly match column. Column one को कॉलम सेकंड के साथ करेक्टली मैच करना है। फर्स्ट क्या है, मिथाइल OH इथाइल और दिस डिफरेंट डिफरेंट टाइप के अल्कोहल है। रेट ऑफ एस्ट्रिफिकेशन, इनके लिए rate of esterification, rate of esterification जो अपने पास होता है, rate of esterification, rate of esterification is directly one upon steric hindrance, steric steric hindrance, steric hindrance increase हो जाएगी तो रेट ऑफ एस्ट्रिफिकेशन डिक्रीज हो जाएगी। तो स्टेरिक हिंड्रेंस क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, तो एस्ट्रिफिकेशन की रेट क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। तो स्टेटमेंट क्या हो गया, रेट ऑफ एस्ट्रिफिकेशन डिक्रीज हो रही है, करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। Second, dehydration of alcohol with concentrated H two S O four, alcohol के डिहाइड्रेशन की रेट देखनी है। अल्कोहल के डिहाइड्रेशन ये सेकेंडरी और ये क्या हो गया प्राइमरी। स्टेरिक हिंड्रेंस क्या हो रही है, डिक्रीज हो रही है, तो अपने पास इसकी रिएक्टिविटी कार्बोकेटाइन के थ्रू प्रोसीड होती है, इसकी रिएक्टिविटी ज्यादा रहेगी। थर्ड अगर बात करते हैं एस्ट्रिफिकेशन की रेट, एस्ट्रिफिकेशन एसिड के लिए भी रेट ऑफ एस्ट्रिफिकेशन होता है वन अपॉन स्टेरिक हिंड्रेंस होता है। तो स्टेरिक हिंड्रेंस क्या हो रही है, इंक्रीज हो रही है, तो एस्ट्रिफिकेशन क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, करेक्ट स्टेटमेंट हो गया। Next, rate of reactivity toward to R M G X, R M G X के लिए रिएक्टिविटी की रेट देखनी है, तो अपने पास ये एसिड हेलाइड हो गया, एनहाइड्राइड हो गया, एस्टर हो गया और एमाइड हो गया। तो यहां सबसे अच्छा लिविंग ग्रुप कौन होता है, एसिड क्लोराइड, और सबसे वीक लिविंग ग्रुप होता है अमाइड में। तो ये कौन सा सबसे ज्यादा रिएक्टिव हो गया, तो ये ऑर्डर भी क्या हो गया, करेक्ट ऑर्डर अपने पास हो गया according to leaving group tendency. Okay dear students, next check करते हैं।
In which of the following reaction which major product is more acidic than phenol? These students, अपने पास जो फिनोल होता है, फिनोल ये होता है, अगर फिनोल ये हुआ OH, अगर फिनोल में इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लग गया तो इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप लगने से इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। और इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप अगर इसके साथ अटैच हो गया तो एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी। यहां हम देखते हैं प्रोडक्ट बनेगा, रिडक्शन होगा, तो यहां पे जो प्रोडक्ट बनेगा वो अपने पास बन जाएगा OH और NH2। एसिडिक स्ट्रेंथ इसकी क्या हो जाएगी, डिक्रीज हो जाएगी, क्योंकि इलेक्ट्रॉन डोनर ग्रुप लगा है। यहां जो अपने पास प्रोडक्ट बनेगा वो प्रोडक्ट बन जाएगा अपने पास OH और COH। ये इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ है वो फिनोल से क्या रहेगी, ज्यादा रहेगी, तो इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ फिनोल से ज्यादा होगी। अगर इसकी बात करें डाइल्यूट HNO3, तो अपने पास बनेगा जो प्रोडक्ट है ortho nitrophenol as a major product बनेगा, और अमाउंट में क्या बन सकता है, अपने पास पेरा भी बन सकता है, OH और NO2। इसकी एसिडिक स्ट्रेंथ भी क्या होगी, इससे क्या हो जाएगी, ज्यादा, क्योंकि ऑर्थोनाइट्रोफिनोल में ये इलेक्ट्रॉन विड्रॉइंग ग्रुप का काम करेगा। अपने पास यहां Br एक इक्विवेलेंट ले लिया, नॉन पोलर मीडियम में लिया है, तो यहां पे OH अपने पास Br मेजर प्रोडक्ट ये बनेगा, पैरा प्रोडक्ट ऑर्थो प्रोडक्ट भी बन सकता है। तो दोनों ही केसेस में ये इलेक्ट्रॉन Br के लिए कौन सा इफेक्ट ज्यादा होगा, माइनस आई इफेक्ट इसका डोमिनेंट हो जाएगा, तो एसिडिक स्ट्रेंथ क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। तो कौन कौन से हो जाएंगे, सेकंड, थर्ड और fourth. Okay dear students, next discuss करते हैं, सेक्शन सी डिस्कस करें जिसमें इंटीजर टाइप क्वेश्चंस है। N2O3 dissociate into the NO and N2O3 at equilibrium pressure of 3 atm, equilibrium pressure of 3 atm. All three gases were found have equal number of the moles in the vessels. Okay students, तो यहां पे N2O3 इस तरह से डिसोसिएट हो रहा है, NO plus NO2, equal mole और प्रेशर 3 atm है, तो प्रेशर कितना होना चाहिए, इसका भी 1, इसका भी 1 और इसका भी 1। इक्विलिब्रियम प्रेशर आ गया, तो यहां केपी की वैल्यू कितनी हो गई, 1 हो गई। In another vessels equimolar mixture of N2O3, NO and N2 taken at the same temperature but the initial pressure of 9 atm. एक दूसरा कंटेनर है जिसमें सेम टाइप ऑफ इक्विलिब्रियम स्टेब्लिश्ड हो रहा है और ये हो गया अपने पास NO plus NO2। Equal mole है और टोटल इनिशियल प्रेशर कितना है, 3 एटीएम है। इक्वल मोल है तो अपने प्रेशर भी क्या हो जाएगा, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होगा। तो इसका प्रेशर 3 हो गया, इसका भी 3 हो गया, इसका भी 3 हो गया, इनिशियल प्रेशर हो गया। डी स्टूडेंट्स, यहां हम क्यू कैलकुलेट कर लेते हैं, तो Q is equal to अपने पास हो जाता है, Q calculate करेंगे तो P NO into P NO2 upon P N two O three, P N two O three. यहां से Q is greater than KP हो गया, तो रिएक्शन किस डायरेक्शन में हो जाएगी, बैक डायरेक्शन में प्रोसीड होगी। और यहां हो जाएगा 3 माइनस एक्स, 3 माइनस एक्स और 3 प्लस एक्स। ये किसके इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के इक्वल होना चाहिए, जब इक्विलिब्रियम रिस्टोर हो जाएगा तो अपने पास हो जाएगा KP is equal to P NO into P NO2 upon P N two O three, ये अपने पास हो जाएगा। इसको सोल्व करते हैं, ये 1 आना है, ये 3 माइनस एक्स का स्क्वायर और ये क्या हो गया, 3 प्लस एक्स हो जाएगा। इस इक्वेशन को सोल्व करेंगे तो x is equal to कितना हो जाएगा, 1 हो जाएगा। X is equal to 1 हो गया तो इसका मतलब इसका पार्शियल प्रेशर कितना हो जाएगा, 1 एटीएम हो जाएगा। Okay dear students, next, 1 millimole of sulfuryl chloride absorb in 400 ml of water at 298 Kelvin. The pH of resulting solution is pH SOCl S sulfuryl chloride का मतलब हुआ SO2Cl2। जब ये HCl H2O के साथ एब्जॉर्ब करेगा तो अपने पास बनाएगा H2SO4 plus 2HCl। यहां अपने पास ये इनिशियली अपने पास 1 मिलीमोल है, तो ये अपने पास कितना हो जाएगा, अपने पास टू वन मिलीमोल मिलेगा और इसके कितना मिलेगा, 2 मिलीमोल बनेगा। लेकिन इससे अपने पास number of H plus ion है वो ट्वाइस हो जाएंगे, तो total concentration after the reactions of SOCl2 with H2O, total H plus ion की जो कंसंट्रेशन हो जाएगी अपने पास वो हो जाएगा 2 तो इसका आ जाएगा, इसका 2 H plus release करेगा तो कितने टाइम हो जाएगी, 2 टाइम हो जाएगी, तो अपने पास 4 मिलीमोल हो जाएगा, 4 मिलीमोल हो जाएगा डिवाइडेड बाय 400 ml। तो कंसंट्रेशन अपने पास कितनी होगी, टोटल H plus ion की concentration 10 to power minus two M. H plus ion की concentration 10 to power minus two M है, तो पीएच कितनी हो जाएगी, पीएच अपने पास 2 हो जाएगी। Okay dear students, next discuss करते हैं।
What is the minimum pH required to prevent the precipitate of ZnS in a solution of 0.01 m ZnCl2 and saturated with 0.1 m H2S? Dear students, ZnS का प्रेसिपिटेट होना है तो अपन बात करते हैं ZnS के बारे में। ये ZnS जो आयोनाइज्ड होगा इस तरह से आयोनाइज्ड होगा, Zn plus two plus S minus two, इस तरह से अपने पास आयोनाइज्ड हो जाएगा। और इसके लिए लिमिटिंग पीएच, लिमिटिंग पीएच के लिए अपने पास क्या होना चाहिए, Q is equal to K S P होना चाहिए। तो Q is equal to अपने पास हो गया Zn plus two और S minus two. यहां से हम कैलकुलेट करते हैं तो Z Q अपने पास कितना होना चाहिए, ten to power minus twenty one is equal to Zn plus two की कंसंट्रेशन कितनी ऑब्टेन होगी, ten to power minus two. तो S minus two कितना होना चाहिए, S minus two की कंसंट्रेशन अपने पास आनी चाहिए ten to power minus nineteen होनी चाहिए। ओके डियर स्टूडेंट्स, अब H2S के लिए H2S इस तरह से आयोनाइज्ड होगा, H2S two H plus plus S minus two, इसके लिए K equal to अपने पास हो गया H plus का square S minus two upon H two S. यहां से K कितना हो गया, K1 और K2 का product ten to power minus twenty is equal to H plus किसका स्क्वायर कैलकुलेट करना है और S minus two कितना हो गया, ten to power minus nineteen, ten to power minus कितना हो गया, टेन टू पावर, ये ten to power minus twenty, ये ten to power minus twenty, ये कितना हो गया ten to power minus nineteen upon ten to power minus one. यहां से H plus का स्क्वायर हो गया ten to power minus H plus का square ten to power minus two, और H plus आयन की कंसंट्रेशन कितनी हो गई, H plus आयन की concentration ten to power minus one, तो पीएच कितनी आ जाएगी, वन हो जाएगी। तो वन पीएच पे ये क्या हो जाएगा, इसकी मिनिमम पीएच हो जाएगी जहां ये प्रेसिपिटेट से रोका जा सकता है। Okay dear students, next discuss करते हैं how many amino acids are negatively charged at pH 7. Dear students, pH 7, pH 7 पर वो वाले एमिनो एसिड्स नेगेटिवली चार्ज्ड होंगे जो क्या होंगे, न्यूट्रल होंगे और क्या होंगे, बेसिक होंगे। तो यहां पे अपने पास aspartic acid acidic amino acids हो गया और glutamic acid acidic amino acids हो गया। तो कितने एमिनो एसिड्स बेसिक और न्यूट्रल हो गए, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, सिक्स एमिनो एसिड्स हो गए। तो ये एमिनो एसिड्स क्या होंगे, नेगेटिवली चार्ज हो जाएंगे। आंसर कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। Okay dear students, next discuss करते हैं The compound X is composed of carbon, hydrogen and oxygen. Carbon, hydrogen और ऑक्सीजन रखता है। It has two geometrical isomers, इसमें ज्योमेट्रिकल आइसोमर्स है। It has four stereo isomers, four stereo isomers है। All stereo isomers are optically active, सारे के सारे स्टीरियो आइसोमर्स is optically active है। If X is the smallest alkenoic acid, alkenoic acid का मीनिंग हुआ कि अपने पास एल्किन भी होनी चाहिए और एसिड भी होना चाहिए। तो अपने दिमाग में ये लगता है कि एक तो डबल बॉन्ड होना चाहिए और क्या होना चाहिए, कायरल सेंटर भी प्रेजेंट होना चाहिए। तो क्या फॉर्मूला हो सकता है, C H three C H double bond, double bond अपने पास ये double bond geometrical isomerism show कर रहा है। इसके बाद C, एक साइड H, एक साइड सी एच थ्री और सी ओ एच, यहां पे अपने पास ये वाला कार्बन कायरल कार्बन भी प्रेजेंट है, ये वाला कायरल कार्बन भी प्रेजेंट है। तो अपने पास कितने कार्बन हो गए, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स। कितने कार्बन की रिक्वायरमेंट है, सिक्स कार्बन की रिक्वायरमेंट है। तो आंसर कितना हो जाएगा अपने पास, सिक्स इसका आंसर हो जाएगा। ओके डियर स्टूडेंट्स, देखते हैं next. The total number of the organic product in the final mixture. First of all इसका ओजोनोलाइसिस हो रहा है। ओजोनोलाइसिस अगर इसका होगा, O3 के साथ रिएक्शंस करवाएं तो अक्स जो बन जाएगा अपने पास बन जाएगा, ये हो गया सी एच ओ और ये भी सी एच ओ, और यहां भी क्या हो जाएगा अपने पास सी एच ओ और सी एच ओ, इस तरह का अपने पास कंपाउंड बन जाएगा। तो स्टूडेंट्स इसकी रिएक्शन NH2OH के साथ करवाएंगे, NH2OH के साथ हाइड्रोक्सिल एमाइन, हाइड्रोक्सिल एमाइन के साथ करवाएंगे तो क्या बनेगा, ऑक्साइम बनेगा। ऑक्साइम में क्या हो जाएगा अपने पास ये जो प्रोडक्ट बना है इसमें क्या हो जाएगा, C H double bond N और O H, C H double bond N और O H, C double bond N, C H double bond N और डबल बॉन्ड एन और ओ एच, ये अपने पास ऑक्साइम बन जाएगा, C H double bond N और ओ एच, ये वाला प्रोडक्ट अपने पास इसमें फॉर्म होगा। इस डबल बॉन्ड में ये ऑक्साइम है वो क्या शो कर रहा है, जीआई शो कर रहा है। अब अपने पास एक सिमेट्रिक ऑक्साइम हो गया, तो सिमेट्रिक ऑक्साइम में number of double bond two हो गए, वैसे आप फॉर्मूले से कैलकुलेट कर सकते हैं। और अपने पास क्या हो जाएगा, इन चारों का कॉन्फ़िगरेशन ई ई ई और ई आ जाए, इन चारों का क्या हो जाए, जेड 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 और जेड कॉन्फ़िगरेशन आ जाए, इसका जेड जेड और इनका ई ई कॉन्फ़िगरेशन आ जाए, इसका जेड ई और इसका क्या आ जाए, जेड ई कॉन्फ़िगरेशन आ जाए, और इसका क्या हो जाए, ई जेड, और इसका कॉन्फ़िगरेशन भी ई जेड हो जाए। तो टोटल कितने बन जाएंगे, 5 आइसोमर्स अपने पास फॉर्म हो जाएंगे। Okay dear students, next check. Okay, thank you, all the best.
Good morning students, मैं डॉक्टर मनीष डूडी, मैं आपको इनऑर्गेनिक CHEMISTRY के जो क्वेश्चन है उनके बारे में बात करेंगे। पहला जो क्वेश्चन दिया गया अपने कोऑर्डिनेशन CHEMISTRY से है, select the correct statement about complex. ठीक है, कि पहला ये कॉम्प्लेक्स दे रखा है, इस कॉम्प्लेक्स में अगर बात करें IUPAC name of the compound is penta amine. यहाँ बस इसमें इतनी ही दिक्कत है कि यहाँ स्पेलिंग मिस्टेक है, इसलिए अपन इसको थोड़ा रॉन्ग मान लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट बात करें शो ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म, ये ज्योमेट्रिकल आइसोमेरिज्म रिप्रेजेंट नहीं करता है। ठीक है, so linkage isomerism, linkage isomerism represent करेगा क्योंकि ये कौन पड़ा है, एम्बिडेंट लिगेंड अपने पास पड़ा है। नेक्स्ट बात करें it show coordination isomerism, coordination isomerism भी रिप्रेजेंट करता है। उसके लिए क्या जरूरी है, दो संकुल जरूरी है। अपने पास दो संकुल हैं, एक ये रहा और एक ये रहा, तो इनमें क्या होता रहता है, इंटरचेंज होता रहता है। तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड एंड फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट बात करते हैं, which of the following nitrogen oxide has nitrogen nitrogen bond. देखिए पहले के लिए बात करें बेटा, स्ट्रक्चर बनाए इसकी, N triple bond N coordinate O, दूसरे की स्ट्रक्चर बनाए अपन N N double bond O coordinate O double bond O, तीसरे की स्ट्रक्चर बनाए अपन N N double bond O coordinate O double bond O coordinate O, चौथे की स्ट्रक्चर बनाए अपन N O N double bond O coordinate O double bond O coordinate O. ठीक है, यहां पर एन एन बॉन्ड अपने पास है तो पहला आंसर आ जाएगा। यहां भी एन एन बॉन्ड है, सेकंड भी आंसर आ जाएगा। थर्ड में भी अपने पास एन एन बॉन्ड है तो थर्ड भी अपना आंसर आ जाएगा। तो आंसर आ जाएगा 1 2 3। नेक्स्ट बात करते हैं, कह रहे A is a black compound of manganese, it react with a halogen acid B to give a greenish yellow. यहां से देखिए बेटा, ग्रीनिश येलो गैस मतलब सी एल टू मिल रही है, तो ये रिएक्शन क्या हो जाएगी अपने पास, M N O two plus H C L, तो क्या बन जाएगा यहाँ, M N C L two plus C L two gas बन जाएगी अपने पास। क्या बन जाएगी, सी एल टू गैस बन जाएगी। तो अपने पास देखिए बेटा गैस क्या हो गई, सी गैस हो गई, ये सी हो गया अपने पास। ठीक है, बी क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन का जो हेल अपने पास क्या है, हेलोजन एसिड क्या हो गया, ये बी हो गया, और ये हो गया अपने पास ए हो गया। अब कह रहा है सी है जो एन एस सी से रिएक्शन करती है एक्सिस में, when excess of C react with ammonia, ammonia की रिएक्शन अपन सी एल टू से कराते हैं। एक्सिस में कौन है बेटा, एक्सिस में सी एल टू है, तो यहाँ क्या बनता है, एन सी एल थ्री का फॉर्मेशन होता है, N C L three plus H C L बनती है साथ में। तो ये अपने पास बी कंपाउंड वापस बन गया है। ये कैसा है, विस्फोटक है, अनस्टेबल और विस्फोटक होता है। तो देखिए क्या क्या है, एक halogen acid B is H F, नहीं एच एफ नहीं बनेगी। Gas C is F two, gas C भी क्या है बेटा, सी एल टू है, ये भी स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। करेक्ट स्टेटमेंट अपने लिए बात की है। Hybridization of nitrogen remaining same in the product as is in ammonia. Hybridization क्या हो रहा है, नाइट्रोजन का क्या मिल रहा है अपने को, सेम मिल रहा है जो अमोनिया में, यहाँ भी एस पी थ्री है और यहाँ भी क्या है एस पी थ्री है, तो अपना आंसर आ जाएगा थर्ड आंसर आ जाएगा। फोर्थ में देखें, when excess of ammonia react with C carbon N two is formed. जब अमोनिया अपन एक्सेस में ले लें, क्या अमोनिया अपन एक्सेस में ले लें तो क्या बनेगा, प्लस सी एल टू, तो अपने को बन जाएगा N H four C L बन जाएगा, क्या प्लस एन टू गैस बनती है, ठीक है। ये रिएक्शन है, दोनों ही इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, तो अपना फोर्थ भी आंसर हो जाएगा। तो अपना आंसर आ गया थर्ड एंड फोर्थ। नेक्स्ट बात करते हैं, इसमें बात करते हैं under hydrolytic condition the number of the following compounds R N S I C L four and which is the are used to prepare give silicones compound. किसका सिलिकॉन्स कंपाउंड फॉर्मेशन में यूज कर सकते हैं, तो बेटा इसका यूज कर सकते हैं, ठीक है, इसका यूज कर सकते हैं अपन। इनका हाइड्रोलाइसिस करोगे तो अपने को सिलिकॉन कंपाउंड मिल जाएंगे, इसका हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो अपने को सिलिकॉन कंपाउंड मिल जाएंगे, इसका भी मिल जाएंगे। इससे हाइड्रोलाइसिस पॉसिबल नहीं है बेटा, इसका हाइड्रोलाइसिस पॉसिबल नहीं है, इसका करेंगे तो अपन सिलिकॉन मिल जाएंगे। पर इसमें बात करेंगे तो इसमें अपने को क्या मिलेगा, सिलिसिक एसिड मिलेगा, H four S I O four मिलता है। एल्किल ग्रुप होना जरूरी है, ये एल्किल ग्रुप होना जरूरी है सिलिकॉन्स में, तो अपना आंसर आ जाएगा यहाँ पर जीरो थ्री आंसर आ जाएगा, कौन सा आ जाएगा, जीरो थ्री। नेक्स्ट बात करें बेटा, कह रहे निम्न में कितने कथन सत्य हैं। पहले बात करें, कह रहा है लीनियर है, ये लीनियर नहीं है, रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। S I S three N C S, ये रेखीय है बिल्कुल बेटा जी, इसमें देखो बैक बॉन्डिंग आ जाएगी, क्या आ जाएगी, बैक बॉन्डिंग। ये किसके संदर्भ में बात कर रहा है, ये नाइट्रोजन के संदर्भ में बात कर रहा है। यहाँ बैक बॉन्डिंग आ जाएगी जिसमें कौन सा हाइब्रिडेशन हो गया, एसपी हाइब्रिडेशन हो गया, तो ये कैसा हो जाएगा, लीनियर हो जाएगा। जीए, जीए नहीं है बेटा, ये जर्मेनियम है जी, ठीक है, जर्मेनियम, ठीक है, जीई है, यहाँ पर ध्यान रखना, गैलियम नहीं है, ये जर्मेनियम है, ठीक है। यहाँ भी ये लीनियर मॉलिक्यूल नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर कहाँ जा रहा है, ये बैक बॉन्डिंग एक्सेप्टेबल नहीं होगी, तो ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया अपना। आगे कह रहा P S I S three का whole thrice molecule is pyramidal, ये पिरामिडल नहीं है बेटा, सॉरी पिरामिडल है, क्योंकि इसमें क्या है कि अपन बात करें हल्की फुल्की बैक बॉन्डिंग होगी इसमें, ये पिरामिडल अपने को हल्की फुल्की बैक बॉन्डिंग आएगी इसमें, ठीक है। तो अपन बात कर देंगे इसमें pure highly dilute solution of sodium in liquid ammonia, तो ये अपने क्या है अनुपिरामिडीय है, बैक बॉन्डिंग कंप्लीटली वाली बैक बॉन्डिंग नहीं आएगी बेटा यहाँ, क्योंकि ये किसमें पड़ा है, ये थ्री पी में पड़ा और थ्री डी में जा रहा है, ये पॉसिबल नहीं है, ये बैक बॉन्डिंग पॉसिबल नहीं है। इसमें आंसर अपना अलग है, करेक्शन है इसमें, इसमें ध्यान रखना, आंसर आएगा अपने का जीरो दो। तो ये स्टेटमेंट अपना सही हो गया। आगे बात करें, highly pure dilute solution of sodium is liquid ammonia and standing produce sodium amide and N two gas is evolve, कि ये स्टेटमेंट भी अपना गलत हो गया। लिथोफोन, ये फॉर्मूले हैं अपने को याद रखने बेटा, ये फॉर्मूले भी अपने रॉन्ग दे रखे हैं इसने, तो अपना आंसर आ जाएगा जीरो टू। कौन सा कौन सा सही है, बी और डी, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं, how many of the following do not have the all bond length identical, किसमें ऑल बॉन्ड लेंथ आइडेंटिकल नहीं है, तो यहाँ बात करें एसओ थ्री में सभी बॉन्ड लेंथ सेम है, एक तो अपने इसमें सारी बॉन्ड लेंथ सेम नहीं है, इसमें सी आर ओ बॉन्ड छह maximum six C R O bond same होंगे, ठीक है। नेक्स्ट बात करें अपन एनओ टू प्लस, इसमें सारी बॉन्ड लेंथ सेम होंगी। इसमें बात करें इसमें S P three D two hybridization है तो इसमें भी सेम होंगी, एन एच फोर प्लस में भी सेम होंगी, इसमें भी S P three D two hybridization सभी सेम होंगी, एन ओ थ्री माइनस में सेम होंगी, इसमें भी सेम होंगी, पर इसमें सेम नहीं होंगी, इसमें फाइव मेंबर और सिक्स मेंबर रिंग रहती हैं तो इसमें सेम नहीं होंगी, तो अपना आंसर आ जाएगा बेटा जीरो टू। तो ये बेटा इनऑर्गेनिक के क्वेश्चन थे आपके, इसमें ज़्यादातर वेटेज अपने किसको दिया, कोऑर्डिनेशन, क्योंकि एडवांस में मेन क्वेश्चन कहाँ से आते हैं, कोऑर्डिनेशन से काफ़ी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.